मैं हुदे और आपका स्वागत है हमारे चैनल 4 Unlimited Tricks में दोस्तों अगर आप एक वैब डिलार प्रम बनना चाहते हैं अपनी वैबसाइट के बिजनेस खड़ा करना चाहते हैं तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे आएं जहांपे आप आपको 6 लेंगविज की जानकरी दी जा बार देख रहे हैं तो आप जाकर हमारी पहले बार वीडियो देख लीजिए उनमें हमने आपको अब तक 21 से 22 लेशन दे दिम्हां पर आप जाकर बहुत अच्य सीख सकते हैं तो आप जुड़ेगे मारी इस वीडियो के साथ और जब इस वीडियो को लाइक कर दीजे तो हमने पिछले जो मारी वीडियो थी उसमें हमने ब्लॉक्स के बारें बात की थी ब्लॉक्स बिनाने सीखे थे क्यong्स कंदर के साथ आपको html classes के वीडियो क्या होगा और हम कैसे इसको यूज करेंगे तो हम इसके लिए आप दो एडिटर की जूरुत पड़ेगी फ़र्स्ट अफ ओल हम नॉटपैड को यूज करेंगे और सेकिन हम नॉटपैड प्लस प्लस को यूज करेंगे नॉटपैड में हम आपको ओनली थियोरी क्लास देंगे एंड जो हमारी notepad++ उसमें हम practical classes cover करेंगे तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं जल्दी सी वीडियो को लाइक कर दीजिए और अभी तक आपने हमारे चाहँ को सब्सक्राइब ने किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में इस bell का icon पर क्लिक कर दीजिए यहां पर आप all notification कर दीजिए ताकि आपको मेरे आने वारे हर वीडियो की notification मिलती रहें तो चलिए हम वीडियो को चलते हैं तो first of all हम notepad notepad को open करते हैं यहां पर मैं विंडो आप्रस करता हूं ओके and then enter press तो यह हमारी notepad यहां पर open हो रही है तो जो हमारा आज का काम होने वाला है वो हम इसमें पहले theory class में आपको बताएंगे तो चलिए शुरू करते हैं सब्सक्राइब क्लास अट्रिब्यूट जो क्लास का अट्रिब्यूट होने वाला हम इसके बारे में जानने वाले हैं तो हम इसे यूज कैसे करने वाले हैं तो हम यहां पर बता रहें दी एस्टिएमल क्रीमल बताचirtवितना का यहां प्रकाशियं को इसके सहे बाले हैं 걸로 कि ताफितना के सहेंिख स्टिपट श्राइमा नहिमें टिवे स्टिश्यू मे श्राइमाप स्टिएमchau टमें श्राइमा ड्राइमाप्स वाले हैं तो हम एंच्यूब्ट ripping far the और हैं awareness कि दी सेम क्लास नेम ओके तो हम यहां पर जो अरिमेंट से है इसको डिफाइन करने वाले हैं क्लासिस नेम से ओके क्लास zur क्लास से अबाण यहां बाण यहां यहां बाण समय क्लास तम ज सकती है तका डं नेम से बाण डास फिला यहां लु Sind ורब है तो हम जाईन not क्लास फिले कर आई हैं क्लास बाण तो हम इसे सेम स्टाइल से करने वाले हैं जो मारा क्लास ला अट्रिबूट है हम और ऴीड़ कि अब्राय ऑड्रिबूर, प्रिव, प्रिवि यह थीड़ी that point to be same class name तो इसमें हम यह सब करने वाले और उसके बाद हम यहां पे करने वाले हैं तो तो आया वैँ लिए लेव यह वेड़ लला इंहे इम अजेज वह संने 어때ं़ class attribute can also be used on inline element और उसके बाद हम इसमे select element with specify class को यूज़ करने वाल है select element with a special specify class ओके और इसमें हम देखने वाल है in css to select select element element n class write a provide यहाँ पर हम c dot को लेते हैं correct me character forward by the name name of the class okay and then हम इसके बाद यूज़ करने वाले हैं multiple classes multiple classes okay and the html html element can have more then one class name each class name must name must e rated separated by this piece okay and then different tags can share same class different tags can share same class okay and then different like heading to okay and paragraph can have the same class name and there thereby share the same style same style okay and then using the class attribute in javascript in javascript in javascript using the class attribute in javascript okay and then and then and then the class name also be used used by javascript to preform task task for element in javascript with the specified class in javascript and javascript element element with the with the specified class name by using name name d get element elements elements by class name and and then and then breadth dot and method method in javascript also we will how to first of all we have taught how to now we will practical classes here we have full size so this program has run here and run we here here we just comment okay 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 one minute okay just one minute one minute okay so now we set here okay now we start editing we editing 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 we do step do step do step and then close okay close yeah greater than html less than enter enter and here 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 we we run then editing we cut here here we add heading header we add heading heading to okay here we use heading to slash close heading to close okay then next here slash header close enter and then here we slash html close okay and here we save control s and here we save 24 number 5 okay and dot html html okay so see whatever we save and here save all types select here we press all types select here control s okay this simple program run so here our file here we open interface so here we open here we close here we put here we put here here we add here here we add here we add style okay style close okay then we add cities dot lm dot cities okay and now we space we add we add c to c to to it is space and then it is space and then we enter and then here we tap press here we add background color background color we select and then here black okay here we set color white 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 okay and here we set margin margin 20 pixel 20 pixel and then here close okay and our pending 20 pixel 20 pixel okay and then we close enter press okay here we close style close enter and here we add close add close enter okay now we use we enter we first of all devy go body we start body body can start body okay press enter and then devy class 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 equal double comma cities double comma okay here we close enter and and we have and the capital of England is the okay and here we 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 do and here we sit add and here here we add here we add close here tap press here and here we add to adding to adding to close and then here we write okay here we close adding to adding to here paragraph add which paragraph will be close and then here price is the capital of France and then here we give slash p close enter okay and and here we close enter enter and here we add class equal double comma and here cities double comma double comma okay and here close and here we add add to here heading to close heading to here paragraph we paragraph here we do Tokyo is the capital of japan okay and then here we slash slash p close and then we close slash slash and close okay so now we close we close okay so let's here header and close and close we refresh control s refresh okay so see paragraph add and background color change all this is style all this background color black and white and margin space 20 pixel and pending space 20 pixel so here we can color as it is example red color control as and refresh and see our color red does and we can change to and green control as and refresh and here we can green color अगर हमें कुछ अच्छा से नहीं लग रहा हम यहां पर इसका ब्लीव को देते हैं Ctrl S और यहां पर रिफ्रेश यह देखें यह भी लाइटिंग यानि कि इसकी फुल लाइटिंग है जो बहती से लग रही है तो हम यहां पर ब्लैक ही स्लेक्ट रहें देते हैं Ctrl S रिफ्रेश ओके तो यह देखें हमारा जो बैगरांड कलर चेंज हो चुका है एंड न हम यहां पर पिक्सल की साइज को जो हमारा मार्जन है उसको हम बढ़ा सकते हैं उसको हम 50 कर सकते हैं Ctrl S और यह हमारा मार्जन होगा वो बढ़ जाएगा है यारे कि इस साइड से और इस साइड से से मार्जन हमारा इतने यहां से और यहां से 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 रहेगा कोई आग पिछ नहीं रहेगा और जो हमारा पैंडिंग का है इसको भी हम सेट कर सकते हैं 50 कर सकते हैं Ctrl S and then हम इसे कर देते हैं refresh ओके तो यह देखिए इसका पैंडिंग है जो बीच का साइज है यह भी बढ़ा हो गया है तो यह बढ़ा सा हमें बढ़ा लग रहा है हम इसे कर देते हैं वापिस 20 कर देखते हैं Ctrl S और हम इसे कर देते हैं refresh यह देखिए कितना अच्छा लग रहा है तो चलिए अब हम हमारी next जो हमारी अधिद्द कर पि देखते हैं कैसे होगा और तुमें क्या कुछ होने वाला है लोग तो चलिए अब हम यहां पे प्लस पलस में हम यहां पर कर देखे हैं कैसे यह कुछ और अधिटिंग करने बाली है मारा जो साइज विकारा करें हम कैसे चेंज करने वा रहे हैं तो स्टाइल में हम यहांपी इंट्री एक निए इंट्री करते हैं यहांपे हम स्टाइल में स्पैन को एड़ करने बाले हैं स्पैन को हमें स्टी करने हम ध़र नावस स्टाइज ओस लंत बंध पस्टाइज हैं फलोड रा मत एक एक नएस करें ट्क्र अब अब जो भी यहां पर बोडी में सेट करना चाहें यहां पर कर सकते हैं और जो कुछ भी हमारा होगा यहां पर चेंज़ दोगा अगर हम इसमें क्लासिज को एड करेंगे ओके तो चलिए हम यहां पर एक एड़ी एडिग वन यूज करते हैं एडिग वन क्लोज एंदेन माई यहां पर इंपोर्टेट हैडिंग लिख देते हैं माई इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट हैडिंग एडिंग एडिंग एंड देन स्लैश हैडिंग वन ओके इसे करते हैं और यह करते हैं ग्रोज और यहां पर देखते हैं यहां पर changes ओकी तो हमारी heading यहाँ पे show कर रही है हम यहाँ पे चले जाते हैं अब हम यहाँ पे जो span की ID है तो उसको हम यहाँ पे add करने वारे हैं ओके तो यहाँ पे हम कर देते हैं span class equal double comma note double comma यहाँ पे double comma ॉके अंडे हम यहाँ पे इसे close लगा यहाँ हम इसे close करते हैं और जो हमारा होगा इसमें हमारी heading होगी वो हम इसमें कैसे change करने वाला हैं वो देखिएगा तो important के आगे हम यहाँ पे एक और span को到 कर देते हैं अगर हम यहाँ पे span को यहां पर close नहीं करते तो यह पूरा के पूरा color हो जाएगा लेकिन अगर हम यहां पर span को close करते हैं तो हमारा color सिर्फ बीच का वर्डी होगा यहां पर span span close okay and यहां पर हम एक paragraph को भी आड़ कर देते हैं okay यहां पर हमारा paragraph paragraph close and यहां पर माई okay हमने यहां पर माई बाले नहीं एक और कुछी रिजामपल ले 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 थे हैं this is some not important important and then यहां पर text okay तो हमने यह एक simple paragraph add कर लिया है paragraph को हम कर देते हैं close okay अब हम यहां पर कहां पर भी आड़ कर सकते हैं हम important को यहां पर भी करते हैं add और इसका हम color बिलकुल थोड़ा सा large करने वाले हैं okay तो हम यहां पर span span close equal double comma not double comma close okay and then हम यहां पर span को add करने वाले हैं span span okay यहां पर span कर दें close यहां पर हमारा slash के साथ okay तो यहां पर हमारा जो okay हमने यहां पर span को गर दिया close okay तो यहां पर हमने यह किया अब हम यहां पर करते हैं control as और बेटते हैं इसे चेक करके okay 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 and then यहां पर हम refresh refresh okay तो यहां पर हमारा जो text tab बिल्कुल small size में है और यहां पर हमारी जो file अच्छे से रन नहीं कर पाई तो चरी हम यहां पर देखते हैं क्या mistake होई हमारी okay okay तो हमने यहां पर font size में भी कुछ span dot dot okay font size 120 करना हमने टोटली बारादा रख है okay तो यहां पर हम color red okay हमारा ठीक है यहां पर हम my span close okay यह हमारा लग भूग ठीक है मुझे यह ठीक नहीं लग रहा कुछ यहां पर हम गड़ पड़ लग रही है हम यहां पर दबार स्टाइब करते हैं s span span okay and class not okay यहां पर हमारी गड़ पड़ा है यहां पर हम तबल कोमा देना भूल है okay तो अब हम यहां पर कंट्रोल आज करते हैं क्ट्रोल एस एंड देन रीफ्रेश तो यह देखी अब जो हमारा heading का एकल है वो light दिखा रहा है और जो paragraph है वो थोड़ा सा dark है इस तरह हम यहां पर कुछ भी editing वेर और कर सकते हैं जो हम अपने website में करना चाहें अब हम यहां पर जो d class attribute हम उसको और यूज करके देखते हैं और जो हमारी next हमारी editing है उसको हम करके देखते हैं तो इसमें क्या होने वाला है चलिए हम यहां पर शुरू करते हैं यहां पर हमारा जो है dot sheet ओके यहां पर हम ब्रेक्ट इंटर और टैब बैक्ग्रांड कलर बैक्ग्रांड कलर ओके यहां पर हमारा टोमेटो टेमेटों के यहां पर हम कलर वाइट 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 के यहां पर हमारा पैंलिंग होगा 10 पिक्सल 10 पिक्सल ओके यहां पर ब्रेक्ट कर देंगे close इंटर ओके तो यह हमारी पर बॉड़ी में स्टार्ट करते हैं कि यह हमने ड्वी कैसे लगा दी यहां पर तो यहां पर हमारे ड्वी का रहता हैं और आपैंलिंग को आपैं हैं यहीं पर हैं यहां पर हम heading to को add करें heading to close and then यहां पर हम करने वाले हैं the class attribute attribute and then हम यहां पर कर लेते हैं slash heading to close enter and यहां पर हम कर देते हैं paragraph को add paragraph को close यहां पर हम कर देते हैं use CSS to style style element elements with the class name okay तो यह हमारा class name होगा sit okay यहां पर हम कर देते हैं double कुमा में बंद से and then यहां पर हम हम इसे कर देते हैं close हमारा यह paragraph हुआ close and then यहां पर enter उसके बाद हम यहां पर एक और heading to को add करेंगे heading to heading close okay यहां पर हम लंडन heading close okay यहां पर हम पराग्राफ एक और आड करेंगे okay पराग्राफ and then यहां पर price is the capital of France okay अब हम यहां पर add करने वाले हैं यहां पर इसको close करने रहते हैं close and then हम यहां पर एक और के तो हम यहां पर जिपान वाले को यहां पर हमारी जो heading है हम इसे करते हैं यहां पर copy paste okay तो यहां पर हमारी यह रही heading हम इसे करते हैं यहां से copy ctrl c and then यहां पर गते है control v enter enter and then हम यहां पर गते हैं से copy ctrl c and यहां पर control v okay तो अब यहां पर जो हमारी editing होने बारा है जो lag होने बारी है वो हम यहां पर देखते हैं कैसे हमारी editing अलग होने बारी है तो अब जो हमारा यह second है इसमें हम add कर देते हैं हमारी जो class का sit वाला है ओके तो first हो हम ऐसी short देते हैं second में हम चलते हैं और यहां पर कर देते हैं class equal ओके equal और यहां पर हम sit ओके यहां पर हम close कर देते हैं okay तो हम यहां पर से कर दिये close okay and then हम यहां पर फिसे जो नीचे का मारा जो paragraph है इसमें भी हम add कर देते हैं इसमें class class equal equal double comma इसमें भी हम वही सब add करने वाले हैं okay and then यह close है हमारा and यहां पर हमारा यह close था okay and यह हम third time यहां पर भी add कर देते हैं यहां पर class equal double comma यहां पर okay and यहां पर भी तो चलिए अब हम यहां पर से कर देते हैं कंट्रोल एस कंट्रोल एस कंट्रोल एस और यहां पर हम refresh करते हैं okay okay तो यह देखिए हमारा यह paragraph भी चल गया यहां पर हमारा जो editing है हमने यहां पर first of all यहां पर city को यह हमारा style में होना था है मैं यहां पर इसको एड़ किया और यहां पर भी जो हमारी डीटिंग है वो यह इसी सट्री क्योंकि हमारे जो attribute हमने जो classes का लगाया था code वो यह रहा हो okay तो यहां पर हम जिस भी में लगाएंगे वो color होता जाएगा हमने color रखा का tomato अगर हम इसका color कुछ और रखते हैं pink control s करते हैं maybe हम देखते हैं से तो यहीं कि मारा color pink हो गया okay तो आप अपने हिसाब से जो भी आपको color अच्छा लगे आप color को select करके color रख सकते हैं और इसी तरह आप लग लग तरह के बहुत सारे experiment की तरह करके जब भी आप कुछ ना कुछ सीखेंगे क्योंकि आपको यहां पर ध्यान देना पड़ेगा अधरवाई यहां पर आपको कुछ भी समझ नहीं आएगा तो आपको यहां से अच्छे से सीखेंगे अच्छे से आपको यहां पर ध्यान देना है जब भी आप यहां से बढ़िया सीख के जाओगे चलिए अब हमने यहां पर कर लिए अब हम नेक्स्ट पैराग्राफ के और चलते हैं जो हमने यहां पर और एडिटिंग करेंगे इसमें हम क्या करने वाला है जो हमारा टेक्स्ट है हम उसको सेंटर में लाएंगे और सेंटर में लाके हम इसको लग लग जिसको भी हमने सेंटर में करना है जा कहीं और करना है उसको हम लग लग टाइप से इसको करने वाले हैं चलिए तो देखते हैं इसे कैसे करते हैं तो यहां पर हम style में चलते हैं और यहां पर इसका style को set करते हैं हमने इसमें background को सेट कर रखा और अब हम यहां पर इसके main को set करते हैं इंटर डॉट में डॉट में एंड यहां पर इंटर ओके एंड यहां पर हम टैब प्रेस करते हैं अब यहां पर टेक्स्ट अलाइन करते हैं कि टेक्स्ट अलाइन कि को कि कुंट्रोल जैड कि हम यहां पर कुछ जादे कर रखें कुंट्रोल वाई वाई ओके तो यहां पर हम टैक्स्ट अलाइन करते हैं कि यह आधा टेक्स्ट अलाइन हो गया ओके यहां पर हम कर देते हैं सेंट्र तो सेंट्र पर यहां पर अधे तो यहां पर यहां पर सट हो चुका अब हम यहां हमारा जो है डिंग है उसको हम यहां पर heading to है उसको हम यहाँ पर color देने वाले हैं जो हमने यहाँ पर text align में किया था तो अगर हम mean का color देना चाहें यानि कि इसको हम set करना चाहें text को align center में तो हम कैसे कर सकते हैं तो यहीं पर अगर हम आप चलिए हम यहाँ पर इसको set करना चाहें सेंटर में तो हम यहां पर में को में ख्लास में ख्लास इक्वल डबल कॉमा में एंड डबल कॉमा ओके यहां पर हम कर देते हैं कि पाल की मारा से रहने देते हैं चलिए हम यहां पर से कॉन्ट्रोल एस रिफ्रेश करें हुआ है हम यहां पर से कुमेंट से घरणा है हम इसे का चाहिए यह इह घरणा है यह हमारा टेक्स्ट है वह बिल्कुल सेंटर में करना चाहते हैं और भेंड हम यह घ्लास की यह extension को भी लगाना चाहते हैं जो हमने इसको set की हुई थी colors में तो इसको हम set करने के लिए क्या use करने वाले हैं कैसे करने वाले हैं देखिए city को भी हम साथ में use कर सकते हैं और इसको हम main को भी साथ में कर सकते हैं control s हम इसे refresh करके देखते हैं चलिए यहां पर हम चलते हैं और देखते हैं refresh करके तो यह जो हमारा text था वो हमने यहां पर set कर दिया बिल्कुल text align center में तो इसी तरह अगर हम किसी और को भी center में जब कहीं पर भी करना चाहते हैं तो यहां पर हम कर सकते हैं हमारी जो में की जो हमने class को set किया है okay control s and then यहां पर देखिए हम इसे refresh करते हैं और यह देखिए यह भी हमारा इसमें set होगा है अगर हम यहां पर यहां पर यहां पर परग्राफ को हम set करना चाहते हैं यही पर center में तो हम यहां पर without color के हम इसको center में कर सकते हैं okay हम इसको class के extension देते हैं class equal double, double, and then हम यहां पर जो हम main है वह हमारा center वाला है हम इसके कर देते हैं enter and control s okay जगते है refresh okay तो यह देखिए हमारा जो paragraph है वह भी हमारा center में आ चुक है अब तक हम ने यह देखिए यहां पर इतना सब कुछ किया है अब देखते हैं हम इसमें और क्या कर कुछ कर सकते हैं okay तो चलिए हम यहां पर notpad में और भी देखते हैं जो हम हमारी different tags हैं उनको share class में हम कैसे add कर सकते हैं okay तो अब तक हमने यहां पर बहुत कुछ सिखा अब हम और इसमें सीखने वाले हैं वह है हमारा same class define tags okay तो यानि की जो हमारे tags उसको same sit वाला है तो हम यहां पर sit वाला यहां पर कर चुक है यह दिखिए city वाला ओके अब हम यहां पर using the class attribute in JavaScript जो JavaScript में होता है हम उसे अब यहां पर use करके देखेंगे और देखते हम इसमें क्या कुछ difference होता है JavaScript में और इसमें क्या कुछ अलग अलग तरह की values होती है तो JavaScript में और क्या क्या कुछ कर सकते हैं तो हम इसको करके देखते है JavaScript में तो चलिए हम यहां पर हमारा heading एक new heading ले ले लेते हैं और एक new paragraph set करते हैं heading यहां पर हम heading to heading to close and यहां पर हम करते हैं using the class attribute class attribute class attribute attribute in java script तो हम यहां पर से करते है heading to close heading to close and then यहां पर हम एक paragraph add करते हैं okay job and click click the button button to do hide all element with the class name and then यहां पर हम करते हैं city comma and यहां पर with java script okay हम इसे करते हैं close paragraph close enter तो अब जो हमारा paragraph है हमने कर दी इसको add और अब जो हम java script की help से यहां पर एक button add करने वारे हैं okay जो हमारा एक हम hidden elements के बारे में add करने वारे हैं तो चलिए हम यहां पर button को जो add कर देते हैं button one clip one clip one clip and yap yam double goma my function and dot and yap yamara double goma and यहां पर हम कर देते हैं इसको close and यहां पर हम कर देते हैं hide element okay and then हम यह कर देते हैं button को close button close okay तो हमने यहां पर एक button की extension दी है उसको हमने close कर दी है और उसके बार हम जो sit वाला है उसको हम यहां पर add करने वाले हैं जो हमारा heading to होंगी बाकी हमारा वो सब same ही है okay okay तो लगबग बाकी हमारा सेम एस्टी रहने वाला हम यहां पर एक script add करने वाले हैं okay तो यहां पर हम इसे close कर देते हैं और यहां पर क्लोज और यहां पर हमारा यह सेम एस्टी रहने लेते हैं और यहां पर हम एक इसके बाद यह हमारी one two three four के बाद हम यह एक new यहां पर script add करने वाले हैं तो यहां पर हम add कर लेते हैं script script close enter and function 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 my function and then okay तो हमारा यहां पर यहां पर यहां पर हम करते हैं add और यहां पर हम देते हैं correct without dot okay यहां पर हम इसके आगे space देके हम इसको कर देते close enter and then उसके बाद हम यहां पर tab को प्रेस करते हैं and vr space x equal document document. dot get element elements elements by class name okay and यहां पर हम कर देते हैं city को close city close okay and यहां पर हम कर देते हैं and यहां पर हम कर देते हैं and यहां पर हम कर देते हैं इसको greater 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 than and यहां पर हम into जो हम into का जो हमारा हम यहां पर कर देते हैं x dot x dot light length length okay और यहां पर हम कर देते हैं i plus plus and then हम कर देते हैं bracket में बंद okay and यहां पर हम कर देते हैं bracket शुरू and यहां पर हम कर देते हैं tab and यहां पर हम करते हैं x और यहां पे हम बारी ब्रेक्ट शरू और यहां पे आई ब्रेक्ट क्लोज.style.display लिगा डिस्प्ले two- were 2 फोमा कर दोलि है तो ये स्कृप्ट नहीं लग बुग रटी है दिस्क्रिप्ट को नहीं तीब बमुग अकर रखर महरेन है श्क्रिप्ट को कर देदी है श्कूर्ब्स ऐसे कर देलोगे और स्क्रिप्ट तो अभी तक की यह हमारी स्क्रिप्ट है वो रेडी है तो चलिए हम इसे कर देते हैं Ctrl S और देखते हैं क्या कुछ इसमें Changes होने बाले हैं ओके यहाँ पर यह से वह रही है हम यहाँ इसे कर देखते हैं क्या क्या देखते हैं क्या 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 है तो यह देखीजिए हमारी जो First है यहां पर हमारा जो button है वह हमारा Click Add button Add हो जोका है Hide element ओके तो इसको हम ऐसी तो हम यहां पर कुछ भी ऐसे add कर सकते हैं जो JavaScript की language है वह थोड़ी सी tough है लेकिन इतनी भी ज़्यादा tough नहीं है तो चलिए हम यहां पर कुछ और भी करके देख रहते हैं अगर होड़ पाई तो इस तरह हम यहां पर जावा स्क्रिप्ट में जो button हो गयरा होते हैं उनको हम add कर सकते हैं अगर अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो जल्दी इस वीडियो को लाइक कर भीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और आप जुड़े लिए हमारे चैनल के साथ तेंक यू दोस्तों करना वाँ